हेलो एवरीवन, कैसे हैं? न्यू tips न्यू हैक के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स रोज़ की तरह। तो देखिए गर्मी तो स्टार्ट हो गया है, है ना। तो बहुत सारे ऐसे ऐसे किचन में चीज़ें जिसे हमें ध्यान देना पड़ता है और बर्बाद होने से हमें बचाना पड़ता है। तो घर और किचन के काम तो हम डेली ही करते हैं। टिप्स एंड ट्रिक्स से काम करें तो हमारा काम जो है बहुत ही आसान हो जाएगा और फिर बचत ही बचत होगा। तो आज का जो tips है फ्रेंड्स बहुत ही धमाकेदार है, बहुत ही यूज़फुल है, जो कि आपका काम आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ती हूँ। आगे बढ़ने से पहले कहना चाहती हूँ फ्रेंड्स, हमसे जुड़े हुए रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो इस तरीके से हम दाल लेकर मार्केट से बहुत सारे दाल एक बार ले ही आते हैं। ये दाल जो है मसूर का दाल है। इस तरीके से जैसे चावल हो गया या फिर राहर दाल हो गया, तो इस तरीके से है ना, जैसे कि हम इसे ख़राब हो जाता है बहुत जल्दी। जैसे कि भी बारिश भी कभी भी हो जाता है, फिर धूप भी हो जाता है, ठंडा होता है, गर्मी होता है, तो इसके वजह से जो है हमारे सामान किचन का बहुत ऐसा ऐसा चीज़ है जो कि ख़राब होने लगता है। और हम इस तरीके से दाल जो है इकट्ठा लेकर आ जाते हैं और रख देते हैं एक डब्बे में। तो ख़राब होने से बचने के लिए आप एक tips को देखिए, ये जो है लौंग, तो ये लौंग जो है फूल वाले लौंग होता है ना, उसे हमें यूज करना है। दस लौंग लेना है और इस तरीके से जितने भी आपको दाल है आपके पास उसमें मिक्स कर दें। आप देखोगे कि ये बहुत लंबे समय तक चलेगा और ख़राब भी नहीं होगा। चलिए दूसरा tips देख लेती हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमारा ये मसलदानी है, तो हम तो डेली ही यूज करते हैं ना। तो हमें क्या करना चाहिए, दोपहर में जिस टाइम हमें दोपहर में फ्री होते हैं उस समय हमें जितने भी हमारे मसाले हैं मसलदानी में भरकर एक बार रख लें। इससे क्या होगा, हमारा समय भी बचेगा और फिर हम जो है अपने किचन का देखभाल भी दोपहर में ही करते हैं। तो इस तरीके से हमारा जो किचन है अच्छे से सारा चीज़ एक जगह रहता है। तो देखिए इस तरीके से अब हमें कहना चाहती हूँ आप लोग को, जैसे कि ये मसाला जैसे यूज करते हैं सुबह सुबह का नाश्ता बनाना तो बहुत जल्दी जल्दी होता है। तो देखिए आप एक एक कर कर इस तरीके से मसाले लेते हो तो टाइम तो लग ही जाता है और फिर जो है मसालदानी गंदा भी बहुत जल्दी हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स हमें क्या करना चाहिए, तो इस तरीके से हमें तो पहले इस तरीके से यहाँ पे सारे मसाले को इस तरीके से बराबर बराबर ले लेना है। जैसे कि जितना हम धनिया लिए हैं और हिसाब से लेना है, जैसे कि हमें मिर्ची इस तरीके से मिला लेना है, जैसे हम सब्जी में जैसे देते हैं ना, तो वो तो पता ही होगा कि हमें कितना क्या देते हैं। तो इस तरीके से लेने के बाद अब एक एक जगह मिलाकर इस तरीके से सारे मसाले को मिक्स कर कर आप एक मसालानी में यहाँ पे हम रख दिए हैं। तो देखिए सुबह में हमें क्या होगा, जल्दी जल्दी जिस समय होता है सब्जी बनाना, तो फिर हमें एक बार ही मसाला निकालना पड़ेगा और फिर हमारा सब काम हो जाएगा। तो देखिए दस मिनट जिस काम में हम लगता है उस काम हम पाँच मिनट में कर लूँ तो इससे अच्छा क्या बात है। तो टिप्स एंड ट्रिक्स से काम करने पे बहुत ही थोड़ा सा समझदारी से काम करें तो हमारा काम जो है बहुत ही आसान हो सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताना कि आप कौन से कोने से मेरे वीडियो को वॉच कर रहे हो, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अगले tips देख लेती हूँ। जैसे कि देखिए यहाँ पे ये डोरमेट है, तो यहाँ दरवाजे पे या फिर रूम में या बाथरूम के पास इस तरीके से सभी लोग रखते हैं। क्या होता है, अब घर में बच्चे हैं या फिर कोई इस तरीके से चलते हैं तो डोरमेट है यहाँ से वहाँ खिसक जाता है, तो फिर हमें बार बार उसको एक जगह रखना पड़ता है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, एक इस तरीके से लेना है डबल टेप। तो इस तरीके से टेप ले लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, पहला नंबर तो यहाँ पे डोरमेट जो है हमारे उसमें हमें इसे चिपका देना है। तो आप कोने पे भी और एक जगह बीच में इस तरीके से डोरमेट में चिपका देते हो और इस तरीके से पलट कर अच्छे से दाब देते हैं इसको। उसके बाद फिर देखना इस पे कितनों पैर रखे, पैर इस पे कितनों पैर लगे, ये एक जगह से दूसरे जगह नहीं जाएगा। तो ये tips आप लोग को कैसा लगा आप ज़रूर बताना फ्रेंड्स, ठीक है ना। चलिए अगले tips देख लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध को हमें इस तरीके से ले आते हैं, जैसे कि आधा के जी या एक के जी दूध लाते हैं तो फिर हमें सुबह में ही गर्म करना पड़ता है। और फिर ये गर्मी का सीज़न है तो हमें हर घर में तो फ्रिज नहीं होता है, है ना। किसी किसी के यहाँ ऐसे ही रखना पड़ता है, दिन भर में हमें दो तीन बार भी दूध को गर्म करना पड़ता है। या फिर आप भूल गए हो गर्म करने के लिए, तो देखिए आप इस तरीके से क्या करना ना, इस तरीके से दूध आपका जितना भी हो आप एक चम्मच नहीं डालना। आपको ध्यान रखना है कि सरसों के तेल लेना है और बस हमें दो बूंद डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, ठीक है। और फिर इस दूध में हमें इसको जो है दो बूंद दिए हैं, ज़्यादा नहीं दिए हैं, इसको ध्यान रखना फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर देना है। तो आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि ये दूध में जैसे कि हम जो सरसों का तेल मिलाए हैं तो इसका स्मेल जो है आने लगेगा दूध के अंदर। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, आप एक बार इस tips को फॉलो करना, उसके बाद देखना जब भी हम इस तरीके से दूध को भूल भी गए औटने के लिए या फिर एक बार ही गर्म किए हैं तो ये फटेगा नहीं, ठीक है। ये आप दोपहर में भी औट सकते हो तो ये नहीं फटेगा। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो है आप गर्म करोगे ना दूध तो थोड़ा मोड़ा जो स्मेल होगा सरसों का तेल का वो हट जाएगा और बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा आपको। तो इस tips को फॉलो एक बार ज़रूर करना फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए जैसे कि ये हम ले लिए हैं टमाटर और इस टमाटर को जो है हम कट कर लिए हैं और फिर इसको हमें आधा चम्मच लिए हैं बेसन और यहाँ पे बेसन डाल दिए हैं टमाटर के ऊपर में। और फिर हमें लेना है थोड़ा सा, एकदम थोड़ा सा लेना है हल्दी। ध्यान रखें कि आपका हर हल्दी जो है अच्छा होना चाहिए, घर का ही हल्दी यूज करना, ठीक है। बाहर का हल्दी में बहुत मिलावट होता है, जैसे कि आप लोग जानते ही हैं। तो इस तरीके से हम अच्छे से टमाटर में लगा देना है, देखिए कुछ इस तरीके से। उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए कितना एकदम भींग गया है ये जो सब बेसन और हल्दी मिलाए थे अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। तो इसको अब हमें क्या करना है, जैसे कि चेहरा में दाग धब्बे है ना, तो स्किन में चेहरा में हो ही जाता है। तो इस तरीके से आप जो टमाटर को यूज करते हो और इस तरीके से हम हाथ पे आप लोग को अप्लाई कर कर दिखा रही हूँ। इस तरीके से आप चेहरे पे अप्लाई करते हो ना, तो इससे क्या होगा, जितने भी आपके चेहरे में कील है, मुहासे है, जैसे हो जाता है ना मुहासा, सबका दाग हो जाता है, दाग धब्बा चेहरे में बहुत तरह की छाइयाँ हैं। तो आप इस तरीके से हम डेली यूज करते हो, डेली नहीं तो हफ्ते में दो बार तो ज़रूर ही करना। इस तरीके से करने से क्या होगा ना कि आपका चेहरा में तो लाइट बहुत ही आ जाएगा इस तरीके से धीरे धीरे करते करते, और फिर जितने भी दाग धब्बे हैं वो सब आपका हट जाएगा चेहरे से। तो आप इसको एक बार ज़रूर यूज करना। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी हम आप लोग को धो कर दिखाती हूँ कितना चेंजिंग हो जाता है। और हाँ, आप ध्यान रखें, इसे पाँच छः मिनट तक, दस मिनट तक चेहरे पे रहने देना, उसके बाद फिर ताज़े पानी से धो लेना इस तरीके से। देखिए कितने अच्छे हमारे हाथ में लाइट भी आ गया है और अच्छा भी लग रहा है। तो इससे गंदगी भी बहुत ही साफ़ होता है, ठीक है। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स। तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और हाँ फ्रेंड्स, प्यारे प्यारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखना कि हमारा कौन सा tips आप लोग को अच्छा लगा, ठीक है ना। तो कल मिलती हूँ न्यू tips न्यू हैक के साथ, तब तक।